बड़ी बड़ी दीवारें बनाते हैं डर की वजह से।
दोस्तों, सालार फिल्म बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा रही है और कमाई रुकने का नाम नहीं ले रही है। आप भी हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को अपने फालतू बैठे दोस्तों को शेयर कर देना।
इसलिए नहीं कि कोई बाहर चला जाए, बल्कि कोई बाहर से अंदर ना जाए।
दोस्तों, Prabhas की सालार फिल्म का एक्शन KGF से भी जबरदस्त है। फिल्म का सेटअप आपको एक अलग ही दुनिया में ले जाता है। सिनेमा हॉल मानो रणभूमि के समान लगने लगता है। इस फिल्म को पांच भाषाओं में हिंदी, तमिल, कन्नड़, तेलुगु और मलयालम में रिलीज किया गया है। रिलीज के समय शाहरुख खान से स्क्रीन शेयरिंग को लेकर थोड़ा विवाद हुआ था। शाहरुख खान डंकी फिल्म को ज्यादा स्क्रीन में रिलीज करना चाह रहे थे, लेकिन बाद में दोनों फिल्मों के बीच समझौता हो गया। अब सालार ने डंकी फिल्म को बहुत पीछे छोड़ दिया है। बात करें अगर नौ दिनों के कलेक्शन की, तो फिल्म ने अपने पहले ही दिन 177 करोड़ की कमाई करके इस फिल्म की इस साल की सबसे बड़ी ओपनिंग का रिकॉर्ड बना दिया है। फिल्म ने अपने पहले ही हफ्ते में 400 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया था। उसके बाद इसे क्रिसमस का फायदा मिला और अब न्यू ईयर और वीकेंड फिल्म के लिए सोने पे सुहागा हैं, क्योंकि तब तक फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन लगभग 750 करोड़ तक पहुंचने की उम्मीद है। साथियों, बॉलीवुड में भी फिर से इस साल जान आ गई है। शाहरुख खान की हैट्रिक ने बॉलीवुड को जिंदा करने में बहुत बड़ा योगदान दिया है। फिलहाल सिनेमाघरों में डंकी का डंका बज रहा है और फिल्म लगातार कमाई करते हुए अपने लक्ष्य की ओर बढ़ रही है। इससे पहले रणवीर की एनिमल भी बॉक्स ऑफिस पर कमाल कर चुकी है। एनिमल फिल्म भी अपने पांचवें हफ्ते के बाद साढ़े पांच सौ करोड़ रुपए का आंकड़ा पार करके लगभग पांच सौ पिचासी करोड़ वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर चुकी है। यानी बॉलीवुड के अच्छे दिन आ गए हैं। इस साल सिनेमाघरों के काफी चहल पहल देखने को भी मिली है। बात करें डंकी फिल्म के कलेक्शन की, तो फिल्म ने अभी तक वर्ल्ड वाइड कलेक्शन लगभग साढ़े तीन सौ करोड़ की कमाई कर ली है। पारिवारिक फिल्म होने की वजह से इस फिल्म को वीकेंड से ज्यादा उम्मीदें रहेंगी। साथ ही न्यू ईयर का सेलिब्रेशन भी है। उम्मीद है फिल्म 500 करोड़ के आंकड़े को भी छू लेगी।
हेलो फ्रेंड्स, आप भी अपने परिवार के साथ dunki मूवी जरूर देखिए और Dheeru Bhai Online चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एंटरटेनमेंट से जुड़े रहिए।